नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News. मैं हूं आपके साथ निमित सिन्हा। नजर डालेंगे खबरों पर। सपा नेता Azam Khan के गढ़ माने जाने वाली Rampur विधानसभा सीट पर पांच दिसंबर को उपचुनाव के लिए मतदान होगा। इस चुनाव में Bjp और समाजवादी पार्टी आमने सामने है। Bjp ने इस सीट से आकाश सक्सेना पर दांव चला है, जो हमेशा से ही Azam Khan के धुर विरोधी माने जाते रहे हैं। सपा ने इस सीट से Azam Khan के करीबी असीम रजा को प्रत्याशी बनाया है। सपा के लिए यहां मुश्किलें खड़ी होती दिख रही हैं, क्योंकि यहां पर कई मुसलमान नेता Bjp को समर्थन देने का ऐलान कर रहे हैं। पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता नवाब काजिम अली खां उर्फ नावेद मियां ने Bjp प्रत्याशी आकाश सक्सेना को समर्थन देने का ऐलान किया है। इतना ही नहीं, कांग्रेस नेता और गन्ना विकास परिषद के पूर्व अध्यक्ष बाबर अली खां और राष्ट्रीय लोकदल के पूर्व जिलाध्यक्ष मोहम्मद उस्मान ने भी Bjp प्रत्याशी को इस उपचुनाव में समर्थन देने का ऐलान किया है। शाहजहांपुर के खिरनी बाग रामलीला मैदान में राज्यसभा सांसद मिथिलेश कुमार के प्रयासों से स्वास्थ्य विभाग की ओर स्वास्थ्य मेला लगाया गया। मेले का शुभारंभ मुख्य अतिथि राज्यसभा सांसद ने फीता काट कर किया। मेले में करीब एक हजार से अधिक रोगियों का पंजीकरण कराया। इस दौरान मिथिलेश कुमार ने कहा कि जल्द ही शाहजहांपुर को कार्डियक हॉस्पिटल की सौगात मिलेगी। साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आरोग्य भारत अभियान की भी सराहना की।
माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देश पे आज ये पहला स्वास्थ्य मेला लगा है और यहाँ पर ये ऐसे ही कार्यक्रम आगे भी चलते रहेंगे। हमारी पार्टी के नेताओं की भी डिमांड है, जनता की डिमांड है। आज पहला दिन है और बहुत अच्छी संख्या में लोग जांच कराने आ रहे हैं। इसके लिए मैं उनको सबको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
यूपी के मथुरा जिले में यमुना एक्सप्रेसवे पर सूटकेस में मिली युवती के हत्या के पीछे उसके मां बाप का हाथ था। पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए बताया कि युवती के मां बाप ने ही अपनी आन बान और शान के लिए अपनी बे, बेटी को मौत के घाट उतार दिया। बता दें, पुलिस ने आरोपी माता पिता को गिरफ्तार कर लिया है।
इनके पास एक फोर्ड की क्रेटा क्रिस्टा फिएस्टा गाड़ी थी, जो गाड़ी रिकवर हुई है। जिस वेपन का यूज हुआ था वो वेपन रिकवर हुआ है, उसके साथ खोखे कारतूस मिले हैं। लाइसेंसी वेपन है, देवरिया से बना हुआ है। और लड़की का मोबाइल, मृतका का मोबाइल भी रिकवर हुआ है। इस तरह से इनको गिरफ्तार किया गया है। माँ और बाप दोनों को जेल भेजा जाता है।
शाहजहांपुर जिले में बदमाशों के हौसले बुलंद है। ताजा मामला निगोही थाना क्षेत्र के पिपरिया उदयपुर का है, जहां जमीनी विवाद के चलते दबंगों ने पूर्व प्रधान की गोली मारकर हत्या कर दी, जिसके बाद परिजनों ने अस्पताल परिसर में जमकर हंगामा काटा।
और जबरन शव को ले जाने का प्रयास किया, लेकिन मौके पर मौजूद भारी पुलिस बल ने शव को अपने कब्जे में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। यूपी के लखीमपुर खीरी से एक दिल को झकझोर देने वाला मामला सामने आया है, जहां बेखौफ बाइक सवार दरिंदों ने एक किशोरी को उसके घर से अगवा कर लिया, फिर उसके साथ जिम सेंटर में ले जाकर वहां उसके साथ बारी बारी से हैवानियत की घटना को अंजाम दिया। ये पूरी घटना जिले के सिंगाही थाना क्षेत्र की है। परिजनों के मुताबिक अठारह नवंबर की देर रात उनकी बेटी शौच करने बाहर गई, जहां घात लगाए दो बाइक सवार युवकों ने उसे दबोच लिया और उसे ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म किया। साथ ही दरिंदों ने वीडियो भी बनाया और किशोरी को धमकी दी कि किसी को कुछ बताओगी तो वीडियो वायरल कर देंगे। फिलहाल परिजनों की तहरीर पर पुलिस केस दर्ज कर मामले की जांच में जुट गई है।
बेटी हमरी सोई रही रहे हमरे, फिर अब दो एक बजे के टाइम उठी पानी पिए और मुँह दाबी के मुँह बांधे रहे अपना वही सब, और मुँह बांध के ले गए, हम जान नहीं पान।
कितने लोग रहे?
एक गाड़ी चलावत रहे आगे, तीन लोग एक गाड़ी चलावत रहे और दुई दाबी के ले गए रहे और दुई के दुई केस करीन।
हम्म। दो लोग कौन है? अच्छा, दो लोग जो लाद के ले गए थे उनको आप पहचानती हो?
हाँ, बिटिया पहचानत अंश राहुल।
अच्छा, नाम क्या है उनके मालूम है? कहाँ
कहाँ रहते हैं ये?
एक दस वाट, दोनों दस वाट में है।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे TNP News के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।